आनंद मोहन जी ने बयान दिया ना, अगर मैं लोकसभा में होता तो उनका जीभ खींच के स्पीकर के हाथ में दे देता। इस तरह का बयान चेतन आनंद ने भी दिया कि जिस तरह को बयानबाजी की है बहुत गलत है।
वोट के लिए ही ना आनंद मोहन जी को लाया गया है।
अरे भाई, तो यही चीज है ना, वो जान रहे हैं ये हमको चीज बोलना पड़ेगा, नहीं बोलेंगे तो काम नहीं चलेगा।
जिस दल में है उस दल में उनका ना नियत साफ है ना मन साफ है। तो लालू यादव जो सिखा रहे हैं वो कर रहे हैं। इस तरह की गंदी राजनीति करना वो दोनों लोग बंद कर दें। और इस तरह के गंदी राजनीति करेंगे तो आने वाला विधानसभा चुनाव में उनको दिखाएगा ठाकुर की क्या औकात होती है। और उनके दल में जितने भी ठाकुर, मैं उनसे भी आग्रह करना चाहता हूं कि चेतन आनंद से लोग सीख ले।
उचित है।
आप बोल रहे हैं कि आरजेडी में टारगेट किया जाता है सवर्णों को, तो क्या वहां पे सवर्ण नहीं है?
कौन सा सवर्ण है वहाँ? बिल्कुल ना के बराबर है। जो है उनका कोई पूछने वाला है? कोई वजूद है वहाँ?
भाई प्रदेश अध्यक्ष है या
उनका कोई वजूद है? तो उलूल थुलूल बयान देते हैं।
कहा जा रहा है कि आरजेडी का सपोर्ट है, है ना?
जी बिल्कुल, पूर्णतः।
तो जितने भी ठाकुर जो हैं वो आरजेडी में है, तो उन्हें क्या करना चाहिए अब?
अरे तो वहाँ पे सिर्फ परिवार की ही राजनीति होती है ना।
नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Live Bihar में। मैं आपके साथ रूपम। देखिए, अभी की राजनीति काफ़ी गर्म हो चुकी है, माहौल काफ़ी अलग हो चुका है manoj jha के बयान के बाद। जिस तरह से उन्होंने बयान दिया ठाकुरों पर, यानी कि एक आधिपत्य जमाने की बात कह रहे हैं कि भाई शुरू से देखिए किस तरह से ठाकुर यानी कि राजपूतों की बात कह रहे हैं, किस तरह से उनका दबदबा रहा है और जो नीचे वाले जो लोग होते हैं उन्हें कुचला जाता है। यानी कि एक कविता के माध्यम से जो वो कह रहे हैं, उसके बाद क्या है भाई, आरो हाथों ले रहे हैं जितने भी ठाकुर हैं, जितने भी राजपूत हैं। देखिए, bjp में इस वक्त मैं मौजूद हूँ और bjp का आप तो माहौल देख ही रहे हैं कि किस तरह से अफरा तफरी का माहौल बना हुआ है। हम युवा मोर्चा, भारतीय जनता युवा मोर्चा के अंदर चलते हैं। यहाँ के युवा किस तरह से इस बातों को रखते हैं, वो अपना बयान क्या देते हैं, थोड़ा सा इनके बारे में ही हम यहाँ पे जानते हैं। देखिए, कुछ लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं, थोड़ा सा इन लोग
उसी कर रहे हैं वहां पे तेजस्वी लालू जी के तलवे चाटने का काम कर रहे हैं। इस बयान को उनको ध्यान देना चाहिए और वहां से इस्तीफा देना चाहिए इस दल को।
किसके बारे में बोल रहे हैं, आनंद मोहन की बात कर रहे हैं।
बहुत सारे लोग हैं, आनंद मोहन जी के बारे में नहीं, व्यक्तिगत मैं किसी के बारे में नहीं, मैं एक समाज, जिस समाज पे उन्होंने उंगली उठाया है, जिस समाज को उन्होंने मारने की बात कही है, उस समाज के लोग वहां पे है ना, उस समाज के लोग को भी वहां पे उसका विरोध करना चाहिए, उनको इस्तीफा देना चाहिए वहां से। manoj jha जी को इस्तीफा दिलवाना चाहिए पार्टी से। आप शांति से वहां बैठे हुए हैं, जी हुजूरी कर रहे हैं लालू तेजस्वी जी का। राजनीति में इस तरह का मानसिकता नहीं होनी चाहिए। हमेशा कभी समाज पे बोलना, कभी हमारे धर्म ग्रंथ पे बोलना, कभी टीका पे बोलना।
अच्छा, आप बोल रहे हैं कि जितने भी ठाकुर समाज के लोग हैं वहाँ से आरजेडी से इस्तीफा दे देना चाहिए, तो वहाँ पे आनंद मोहन भी वहाँ पर हैं, चेतन आनंद भी हैं, भले ही वो बयान अलग दे रहे हैं लेकिन उन्हें छुड़ाया तो गया था।
आनंद मोहन जी ने बयान दिया ना, अगर मैं लोकसभा में होता तो उनका जीभ खींच के स्पीकर के हाथ में दे देता। इस तरह का बयान चेतन आनंद ने भी दिया कि जिस तरह को बयानबाजी की है बहुत गलत है। तो पूरे ठाकुर समाज आज manoj jha के विरोध में है और लालू तेजस्वी के विरोध में है कि इस तरह के मानसिकता वाले नेताओं को जल्द से जल्द बर्खास्त करें।
है तो अभी भी तो आरजेडी में ही है, आरजेडी में ही तो
तो वही तो इसे तो हम कह रहे हैं कि जो ठाकुर वहाँ पे हैं, जो इस मानसिकता के लोग जब इस तरह के बयान ठाकुरों पर कर रहे हैं, तो उस ठाकुर को भी जो दल में रह के राजनीति कर रहे हैं उनको इस पर विचार करना चाहिए और सोचना चाहिए।
नाम है
अमृतांश।
अमृतांश जी, अभी जो इस तरह से बयान चल रहा है, वाकई में ये मतलब सही है या जानबूझ के ये क्रिएट किया जा रहा है?
ये बहुत गलत है और ये जानबूझ के manoj jha जी और आरजेडी क्रिएट कर रहा है।
अच्छा,
जो तो फॉरवर्ड है और क्षत्रिय हैं उन पे दबाव बनाया जा रहा है, उनके विरोध में बोला जा रहा है।
चलिए, उनके विरोध में बोलवाया जा रहा है ना। आप बताइए,
हम
आप बताइए क्या नाम है आपका?
नितेश सिंह कछवाहा नाम हुआ हमारा।
अच्छा, आप क्या बोल रहे थे?
देखिए, हमारा कहना है कि राष्ट्रीय जनता दल के शुरू से स्वर्णों को, ठाकुरों को टारगेट करने का काम किया है। कभी हिंदू धर्म को टारगेट किया जाता है, चाहे उस पार्टी में जो भी हो, प्रदेश अध्यक्ष हो चाहे कोई भी हो, जिस प्रकार से टारगेट किया गया है, हम लोग ने उनका पुरजोर विरोध किया हो। और अभी देखिए तो हर एक ठाकुर उबाल में है। सोशल राइट पर आप देख लीजिएगा, सर्च कर लीजिएगा, हाई स्टेक में manoj jha, तो इनकी जितनी निंदा की जाए कम है। और ऐसे लोगों को तो मुंह पर कालिख पोत देना चाहिए स्वर्ण समाज के द्वारा। और जिस प्रकार से उन्होंने एक बार डायलॉग दिए थे लालू जी की भूरा बाल साफ करो, तो उनका पतन हो गया था।
आप कह रहे हैं कि
और फिर वही चीज को दोहराया जा रहा है। अब लोकसभा चुनाव भी है, देख लीजिएगा, उनका पतन निश्चित है।
आप बोल रहे हैं कि आरजेडी में टारगेट किया जाता है सवर्णों को, तो क्या वहां पे सवर्ण नहीं है? बताइए।
कौन सा स्वर्ण है वहाँ? बिल्कुल ना के बराबर है। जो है उनका कोई पूछने वाला है? कोई वजूद है वहाँ?
भाई प्रदेश अध्यक्ष है या
उनका कोई वजूद है? तो उलूल थुलूल बयान देते हैं। उनके कहने पर के गो समाज के लोग टर्न ओवर हो जाएगा, या वोट बैंक दे देगा, या वोट दे देगा आरजेडी को? आप बताइए हमको।
वोट के लिए ही ना आनंद मोहन जी को लाया गया है।
अरे भाई, तो यही चीज है ना, वो जान रहे हैं ये हमको चीज बोलना पड़ेगा, नहीं बोलेंगे तो काम नहीं चलेगा, समझ गए। लाया गया वो अलग चीज है, उससे मतलब नहीं है। लेकिन क्षत्रियों का वोट आज भारतीय जनता पार्टी के साथ है, राष्ट्र के साथ है, धर्म के साथ है, योगी आदित्यनाथ, नरेंद्र मोदी जी के साथ है। हम लोग इनका समर्थन करते हैं।
ठीक है, आपका क्या नाम है?
रत्नेश सिंह हुआ मेरा नाम।
अच्छा, अभी जिस तरह से आरजेडी में भी जो ये बयान जो अभी चल रहा है, तो इस तरह से चेतन आनंद भी खिलाफ में बोल रहे हैं, आनंद मोहन भी खिलाफ में हो गए हैं, तो क्या वोट के लिए ऐसा किया जा रहा है या आनंद मोहन अब bjp की तरफ आएंगे? तो खटास तो हो रही है।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। जो चेतन आनंद जी ने बयान दिया है वो उनका निंदा किया है। जो झा जी ने बयान दिया है उसका निंदा किया है ये, बट निंदा करने से इनका काम नहीं चलेगा। इनको सबसे पहले या तो उनको निष्कासित करवाना चाहिए पार्टी की तरफ से, या तो इन्हें खुद इस्तीफा देना चाहिए। इस्तीफा अगर ये चेतन आनंद को ये बोलने से काम नहीं चलता है।
किनको? चेतन आनंद जी।
आप अगर पार्टी में है, अगर आपके समाज को अगर कोई गाली देता है तो आपका काम बनता है कि उसका या तो आप विरोध करिए या आप उस पार्टी का उस पार्टी से आप खुद ही निष्कासित होइए, लात मारिए उस पार्टी को। जिस पार्टी में आपका समाज, आपके पार्टी, उस पार्टी में आपके समाज का सम्मान नहीं है तो वैसे पार्टी में रहने का कोई मतलब ही नहीं है। आप एक सोशल मीडिया पे आप बयान देते हैं या एक आप छोटा सा वीडियो बना के डालते हैं तो उसे वो समाज एक्सेप्ट नहीं करेगा, समाज उसको एक्सेप्ट करेगा। समाज भी देख रहा है आजकल, आज के समय में सोशल मीडिया के माध्यम से सबको सब कुछ मालूम है। अब ऐसा कुछ नहीं कि न्यूज़ चैनल के माध्यम से मालूम चलेगा, आजकल सब कोई एक्टिव है सोशल मीडिया पे।
अच्छा, चेतन आनंद उधर कुछ बयान दे रहे हैं, शक्ति यादव कह रहे हैं हम तो इन लोगों को जानते भी नहीं।
तो देखिए, शक्ति यादव का जहां तक आप शक्ति यादव का नाम ली तो जिसको ये नहीं मालूम है कि चंद्रयान 3 के बारे में उसको नहीं मालूम है वो किस तरह के बयान दे रहे हैं, और जिस शक्ति यादव का नाम ले वो जिस पार्टी से है उस पार्टी के लोगों को ये ज्ञान नहीं है कि चंद्रयान 3 क्या है, चंद्रयान 3 के फायदे क्या है, देश को उसे क्या मिला और देश का नाम जो विश्व पटल पे जो आज है इसका उसको ये मालूम नहीं, तो उससे उसके बारे में तो उस आदमी के तो उस आदमी के बारे में हम बात करना ही उचित नहीं समझते हैं और ना उनके बातों को हम गंभीरता से लेते हैं।
नाम है आपका?
शिवम कुमार सिंह
शिवम कुमार सिंह, आप बताइए, युवा हैं, क्या कहेंगे अभी जो हो रहा है मतलब समाज में?
जी। देखिए, सबसे बड़ी बात है, राजद के जो युवराज हैं तेजस्वी यादव, उन्होंने वादा किया था कि सत्ता में आते ही पहली हस्ताक्षर करेंगे, 10 लाख युवाओं को रोजगार देंगे। लेकिन बिहार में क्या कर रहे हैं, उनके नेता रामचरितमानस का अपमान कर रहे हैं, उसके बाद टीका लगाने वाले को गुलामी का प्रतीक बता रहे हैं, उसके बाद अब ठाकुर समाज जिसका गौरवशाली इतिहास रहा है, अब उनके खिलाफ बोल के समाज में भेदभाव पैदा कर रहे हैं, बांट रहे हैं, नफरत की राजनीति कर रहे हैं, ताकि युवाओं को ये समाज के विवाद में पड़े रहें और उन्हें रोजगार के लिए ध्यान न जाए। लेकिन बिहार के युवा समझदार हैं और उन्हें 2024 के चुनाव में और 2025 के चुनाव में तुष्टीकरण की राजनीति करने वाले राजद पार्टी और कांग्रेस को सफाया करके बिहार में भाजपा की सरकार बनाएंगे।
बिहार में भाजपा की सरकार की बनाने के लिए अभी जो जाति पे जो खेला जा रहा है,
ये तो ये लोग जाति के अलावा थोड़े ही कुछ काम किए हैं बिहार में। ये जो आज इनकी मनोज जी की बोलने की हिम्मत हुई है, इनको कहीं ना कहीं इशारा और ताकत आरजेडी से ही मिल रहा है। आरजेडी लोगों की सह पे ही मनोज शर्मा जी ने इतनी बड़ी बात वो भी संसद में बोली है।
मतलब कहा जा रहा है कि आरजेडी का सपोर्ट है, है ना?
जी बिल्कुल, पूर्णतः।
तो जितने भी ठाकुर जो हैं वो आरजेडी में है, तो उन्हें क्या करना चाहिए अब?
अरे तो वहाँ पे सिर्फ परिवार की ही राजनीति होती है ना, वहाँ पे लालू यादव और तेजस्वी यादव के अलावा कितनी और की चलती भी है क्या?
अच्छा,
यही मामला है।
चलिए ठीक है। अभी जो manoj jha का जो बयान जो चल रहा है उसके कारण से ठाकुर जितने भी हैं आक्रोशित हैं भाई, सब राजपूत। चेतन आनंद भी बयान दे रहे हैं, अपने ही पार्टी में है, खिलाफ भी हैं, क्या है ये?
देखिए, क्षत्रिय धर्म जो होता है, राजपूत जो होते हैं, सभी जातियों को लेकर के चलते हैं और सबकी रक्षा करते हैं। और आज ब्राह्मण समाज की अगर मान सम्मान की बात आता है तो क्षत्रिय मैदान में रहते हैं, और अन्यथा इस तरह से वो जिस जिस दल में है उस दल में उनका ना नियत साफ है ना मन साफ है।
तो लालू यादव जो सिखा रहे हैं वो कर रहे हैं। इस तरह की गंदी राजनीति करना वो दोनों लोग बंद कर दें। उनको तो जल्द से जल्द वो राज्यसभा से उनको इस्तीफा लेना चाहिए था। और इस तरह के गंदी राजनीति करेंगे तो आने वाला विधानसभा चुनाव में उनको दिखाएगा ठाकुर की क्या औकात होती है। और उनके दल में जितने भी ठाकुर, मैं उनसे भी आग्रह करना चाहता हूं कि चेतन आनंद से लोग सीख ले और उसी तरह से उनका विरोध करके मैदान में उतरने का काम।
तो चेतन आनंद विरोध क्या कर रहे हैं? एक वीडियो डाल रहे हैं।
हाँ, तो वो वीडियो डाल रहा तो विरोधी ना है, उनके तो पक्ष।
तो है तो पार्टी में, दोनों तो अभी भी पार्टी में ही है,
हाँ, तो उनके दल में और है राजपूत लोग, जगदानंद सिंह है, डब्लू सिंह और लोगों कहकर उनके खिलाफ मैदान में उतरे, नहीं तो युवा।
तो पार्टी में है ना भाई।
हाँ बिल्कुल,
सवर्णों को मतलब भूरा बाल साफ करो, लेकिन फिर भी तो सब है ही, चाहे आनंद मोहन भी है
हाँ बिल्कुल है। भूरा बाल देखिए, भूरा बाल उनसे साफ नहीं होगा, भूरा बाल ही उनको साफ कर दिया लालू यादव को।
ना, तो फिर भी है ना उसी पार्टी में।
आप लालू यादव को देखिए, एक छत्र राज करने वाले भूरा बाल से एक छत्र राज कर रहे थे पूरे बिहार में, लेकिन आज उनको साफ करने वाला भूरा बाल ही है, उन्हीं को साफ कर दिया। वो दूसरे को क्यों साफ करेंगे? आज वो चारा घोटाला करके उस जेल में सड़ने वाला व्यक्ति हो जिसकी मानसा ही गलत है बिहार के प्रति, कभी बिहार के बारे में सोचे ही नहीं अच्छी चीजें के लिए, शिक्षा के बारे में नहीं सोचे, वो तो घोटाला ही है।
अच्छा, अब मुझे ये बताइए कि जिस तरह से आप कह रहे हैं कि चेतन आनंद भी विरोध कर रहे हैं, तो क्या लग रहा है अब वो अब आप लोग के साथ में आएंगे?
वो ये विषय अलग है, वो हमारे साथ आएंगे कि नहीं आएंगे, लेकिन वो गलत बातों और गलत नीतियों के खिलाफ हैं। वो ठाकुर के खिलाफ आवाज उठाएंगे, बिल्कुल उनको तो लेना चाहिए, बिल्कुल लेना चाहिए, उनको लेना चाहिए।
तो manoj jha से इस्तीफा ले लेंगे
लालू यादव के खिलाफ वो लोग मैदान में उतरे और उनसे इस्तीफा मांगे, एकदम लेना चाहिए।
आप लोग? मतलब इस मैटर पे जितने भी आप लोग राजपूत हैं सब एक साथ हैं,
हम लोग बिल्कुल एक हैं, हम लोग मैदान अभी सड़क से सदन तक हंगामा करेंगे, उनको इस्तीफा दिलवा करके मानेंगे।
जदयू हो या आरजेडी हो या bjp हो, जितने भी राजपूत आप लोग सब एक दूसरे पार्टी में हैं, तो आप लोग ऐसे एक हो गए हैं।
ये नहीं, ये किसी समाज की बात है। हाँ बिल्कुल समाज का तो सभी समाज में क्यों नहीं, किसी मान किसी समाज के, हाँ बिल्कुल एक होगा, हाँ बिल्कुल एक होगा, क्या नहीं होगा।
समाज की बात कर रहे हैं, वही मैं बोल रही हूँ कि राजपूत समाज सभी अभी आप लोग एक हो गए हैं, आप लोग विरोध करिएगा,
आप किसी किसी समाज के क्यों विरोध कर रहे हैं? मैं किसी भी समाज के बारे में आपको नहीं बोलना चाहिए, क्यों बोलिएगा? कौन अधिकार दिया आपको बोलने का? किसी के समाज में आप बोलते रहिएगा इसी तरह से। फल आप नेतागिरी कर रहे हैं ना, नेता सभी जातियों को लेकर के चलता है, आपको उंगली उठाने का कौन अधिकार दे दिया? ये गलत बात है और उनको इस्तीफा देना ही पड़ेगा।
अगर नहीं दिए तो
हम लोग मैदान में उतरेंगे, दिखाएंगे उनकी औकात क्या होती है, हमारी औकात, ठाकुरों की औकात क्या होती है, उनको दिखाएंगे हम लोग,
आप जितने ठाकुर मैदान में उतरिएगा।
बिल्कुल उनको दिखाएंगे हम लोग।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। bjp के यह युवा मंडली है और यहाँ पर इन्होंने जो कहा आपने सुना ही कि भाई जितने भी ठाकुर हैं, चाहे कोई भी पार्टी में है, सब लोग एक होंगे और manoj jha जो बयान दिए हैं उसके बाद उनकी औकात भी हम दिखाएंगे। जब तक वो इस्तीफा नहीं देते हैं उसके बाद फिर हम सड़क पर भी उतरेंगे, सभी एक साथ होकर। चलिए, बहुत अलग होगा वह नज़ारा, हम लोग भी इंतजार कर रहे हैं और देखते हैं manoj jha से किस तरह से ये लोग इस्तीफा लेते हैं या माफी लेते हैं। चलिए अभी के लिए इतना ही, बने रहे Live Bihar के साथ। धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।